Hello everyone, welcome to our YouTube channel Target For IQ. देखिएगा, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कि 2021 में जो हमारा thirty first judiciary Bihar judiciary का जो एग्ज़ाम हुआ है, इसमें हमने एक टेस्ट series स्टार्ट की थी, ठीक है, मेंस की टेस्ट series थी, जिसमें क्या था कि हम लोगों ने आपको टेस्ट पेपर प्रोवाइड किए थे, उसके आंसर आपको लिखकर हमें सेंड करने थे, ठीक है, टाइमिंग होती थी, और उसके बाद में क्या था कि हम लोगों ने वो चेक करने के बाद में आपको सोल्यूशन भी प्रोवाइड किए थे, ठीक है। तो इस वीडियो को बनाने का पर्पज़ क्या है कि हमें ये देखना है कि जो हमने आपको टेस्ट पेपर प्रोवाइड किए, क्या वो आपके लिए हेल्पफुल हुए या फिर नहीं, ठीक है। देखिएगा, आप कहीं से भी कोई भी बैच ज्वाइन कर सकते हैं, कोई टेस्ट series ज्वाइन कर सकते हैं, है ना, बहुत सारे ऐप्स हैं, बहुत सारे चैनल्स हैं, सब हैं, ठीक है। लेकिन क्या है पर्पज़, क्या होना चाहिए कि आपको फ़ायदा होना चाहिए, ठीक है। तो इस वीडियो में हम क्या डिस्कस करेंगे, क्या एनालाइज करेंगे कि क्या जो हमने टेस्ट पेपर प्रोवाइड किए, क्या वहाँ से क्वेश्चन लगा है या फिर नहीं लगा है, ठीक है। तो देखिए, पहले हम क्वेश्चन टेस्ट पेपर का क्वेश्चन देख लेते हैं, सॉरी क्वेश्चन पेपर देख लेते हैं जो 2021 में law of evidence and procedure का जो पेपर आया, और इसके बाद में हम अपने वाली जो टेस्ट series थी उसे एनालाइज करेंगे इससे, ठीक है। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित के अर्थ समझाइए, सीपीसी है ग्रुप वन, तीन क्वेश्चन आते हैं, दो के आंसर देने होते हैं। Question number one two three होगा और उसमें से आपको वन टू करें या वन थ्री करें, जिसका जो मन है वो करने हैं, दो क्वेश्चन करने हैं, ठीक है। लेकिन क्वेश्चन नंबर वन है तो ए और बी सभी पार्ट आपको मैंडेटरी हैं, वो करने ही होंगे, ठीक है जी। तो देखिए, सबसे पहले क्या है कि निम्नलिखित के अर्थ समझाने हैं, किसके अर्थ समझाने हैं, मध्यवर्ती लाभ क्या होता है, और मध्यवर्ती लाभ आपको सभी को पता होगा, सेक्शन टू ट्वेल्व में क्या दी गई है, डेफिनेशन दी गई है मध्यवर्ती लाभ की। फिर है अंकीचन व्यक्ति कौन होता है, निर्धन व्यक्ति कहाँ पर है, ऑर्डर थर्टी थ्री में अंकीचन व्यक्ति की बात की गई है, ठीक है। इसके बाद है कि दीवानी वाद दायर करने के स्थान से संबंधित विधि का विस्तार से वर्णन करना है कि भाई जो दीवानी वाद जो दायर किए जाएंगे, ठीक है, उनका स्थान कहाँ होगा, तो इसके बारे में डिस्कस करना है, सभी को पता होगा। सेक्शन फिफ्टीन बात करता है कि जो हर वाद जो संस्थित किए जाएंगे वो निम्नतम श्रेणी के न्यायालय में संस्थित किए जाएंगे, ठीक है। उसके बाद में पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस तक यहाँ वाद दायर करने से संबंधित स्थान के बारे में बताया गया है सीपीसी में, ठीक है। फिर इसके बाद में आ जाता है अस्थायी व्यादेश क्या होता है, कब और किन मामलों में अस्थायी व्यादेश प्रदान किया जा सकता है, ऑर्डर थर्टी नाइन की ये यहाँ पर बात कर रहा है। फिर है कि उन विभिन्न संपत्तियों को बताइए जो दीवानी प्रक्रिया संहिता के अंतर्गत आज्ञप्ति के निष्पादन में कुर्की से मुक्त है, तो कहाँ पर है, ऑर्डर ट्वेंटी वन, ठीक है, निष्पादन से रिलेटेड है, ठीक है।
फिर इसके बाद में है कि डिस्टिंगाइज बिटवीन द फॉलोइंग की इनके बारे में अंतर करने हैं, आज्ञप्ति और आदेश क्या होता है, तो आज्ञप्ति कहाँ है, दो दो में आज्ञप्ति और दो चौदह में ऑर्डर, ठीक है। फिर है कि रिव्यू और रिवीजन में अंतर करना है, ठीक है। तो ये हुए हमारा सीपीसी का क्वेश्चन। इसके बाद में आता है भाई हमारा खंड बी, सॉरी अब इसमें पार्ट बी है कि इसमें प्रतिदावा और प्रतिसाधन क्या होता है, काउंटर क्लेम और सेट ऑफ क्या होता है, और आयोग, कमीशन और रिसीवर क्या होता है। फिर है हमारा ग्रुप बी जिसमें क्या है, एविडेंस एक्ट के क्वेश्चन है कि मृत्युकालीन कथन क्या है, मृत्युकालीन कथन साक्ष्य में कब ग्राह्य होता है। फिर है बी इसमें कि पक्षद्रोही साक्षी और सूचक पर्सन। क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए, प्रत्यक्ष एवं अप्रत्यक्ष संदिग्धता क्या होती है, लोकलक्षी निर्णय और व्यक्तिलक्षी निर्णय क्या होते हैं। एविडेंस एक्ट के भी तीन क्वेश्चन आए हैं, तीन क्वेश्चन में से दो क्वेश्चन आपको करने हैं। टोटल दस क्वेश्चन दिए होते हैं, छह क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करने होते हैं। पार्ट ए पार्ट बी में से दो दो क्वेश्चन, ठीक है, पार्ट सी और पार्ट डी में से एक एक क्वेश्चन करना है। तो फिर है आपराधिक एवं दीवानी मामलों में चरित्र के साक्ष्य की सुसंगतता की विवेचना की करनी है। इसके बाद में है क्वेश्चन नंबर सिक्स की सबूत के भार से आप क्या समझते हैं। सभी को पता होगा सबूत का भार कहाँ पर है, सेक्शन 101 से स्टार्ट हो जाता है 106 तक, ठीक है। फिर उन्होंने इसमें इलस्ट्रेशन दे दिया कि अगर ए ने बी को एक हज़ार रुपये उधार दिया तो बी ने जवाब दिया है कि उसने 500 सी के सामने ए को लौटा दिए, तो सबूत का भार किसके ऊपर होगा। फिर वह वे कौन से तथ्य हैं जिनको वाद के पक्षकारों को सिद्ध करना आवश्यक नहीं है, छप्पन सत्तावन अट्ठावन सभी को पता होगा सेक्शन, ठीक है। इसके बाद में आता है हमारा पार्ट सी कि एक माध्यस्थ पंचाट को पास करने के आधारों की विवेचना करनी है कि माध्यस्थ पंचाट कैसे सेट असाइड किया जा सकता है। सेक्शन थर्टी फोर इसके बारे में बात करता है आर्बिट्रेशन एक्ट का। इसके बाद में है टिप्पणियां लिखनी है किस पर भी, माध्यस्थ करार क्या होता है और विदेशी पंचाट क्या होते हैं। फिर क्वेश्चन नंबर एट की एक मध्यस्थ को हटाने के विषय में क्या नियम है, क्या एक नियुक्त मध्यस्थ किसी पक्ष अथवा न्यायालय द्वारा हटाया जा सकता है। फिर कुछ अंतर करने हैं माध्यस्थ और न्यायिक निर्णय में और सुलह और वार्ता में। ये हुआ हमारा आर्बिट्रेशन वाला पार्ट। फिर है पार्ट डी जिसमें सीआरपीसी आया था और इस बार स्मॉल कॉज कोर्ट के भी इन्होंने दो क्वेश्चन डाल दिए, एक क्वेश्चन पार्ट मतलब क्वेश्चन नंबर टेन था उसमें दो पार्ट में करके इन्होंने क्वेश्चन दे दिए, ठीक है। लेकिन अगर किसी से सीआरपीसी अच्छे से आता है तो उसे कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, वो सीआरपीसी अपना अटेम्प्ट कर ले। जैसे इन्होंने सीआरपीसी में पूछा कि आरोप क्या होता है, क्या न्यायालय आरोप में परिवर्तन कर सकता है और कर सकता है तो कब कर सकता है। फिर है कि संज्ञेय और असंज्ञेय अपराध क्या होते हैं, दोष सिद्धि और दोष मुक्ति क्या होती है। देखिए एससीसी का भी क्वेश्चन देख लेते हैं कि प्रांतीय लघुवाद न्यायालय अधिनियम 1887 के अंतर्गत लघुवाद न्यायालय द्वारा मामले को निपटाने के लिए अपनाई जाने वाली प्रक्रिया की विवेचना कीजिए और क्या न्यायालय वादों की सुनवाई है तो लघुवाद न्यायालय सक्षम है विवाह विच्छेद की सहायता को का वाद साझेदारी को समाप्त करने के लिए वाद, ठीक है। तो अभी तक हमने क्या देखा, अभी तक हमने देख लिया कि भाई जो क्वेश्चन पूछे गए थे, है ना, कि क्वेश्चन क्या पूछे किसने, एग्जामिनर ने, जो हमारा एविडेंस और procedure का पेपर हुआ, ठीक है। इसके बाद अब हमें क्या देखना है, अब हमें देखना है कि जो हमने जो आपको test पेपर प्रोवाइड किए, है ना, तो उसमें से ये law of Evidence और procedure के पेपर में आप लोगों को क्या हेल्प मिली उन्हें जिन्होंने कि हमारा ग्रुप ज्वाइन किया हुआ था, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, ये भी देख लेते हैं। तो देखिएगा, सबसे पहले हम law of Evidence ही देख लेते हैं। तो ये हमारा test पेपर वन है, ठीक है, test पेपर वन है। test पेपर वन में law of Evidence देख लेते हैं। तो उसने क्या पूछा था, सबूत के भार पूछा है ना। तो जो हमारा देखो क्वेश्चन नंबर फोर है, ये सबूत के भार से रिलेटेड है कि सबूत का भार का अर्थ समझाइए, सबूत का भार किस पर होता है, ठीक है। एक क्वेश्चन कवर हुआ हमारा, क्वेश्चन नंबर ए कवर हो गया, किसका, क्वेश्चन नंबर जो हमारा सिक्स था उसका पार्ट ए सबूत के भार से रिलेटेड था, तो यहाँ हमारा सबूत का भार कंप्लीट हो गया, ठीक है। इसके बाद में उसने क्या पूछा हुआ था, एक क्वेश्चन उसने पूछा था कि भाई पक्षद्रोही साक्षी कौन होते हैं, ठीक है। तो अगर आप देखें तो क्वेश्चन नंबर फाइव में जो हमने बी वाला क्वेश्चन बना रखा है ए और बी में, तो उसका सेकंड पार्ट पक्षद्रोही साक्षी से ही रिलेटेड है। वहां भी टिप्पणी लिखने के लिए आई थी और यहाँ पर भी टिप्पणी लिखने के लिए मैंने दी हुई थी, ठीक है। इसके बाद में आता है कि सूचक प्रश्न, उसमें क्वेश्चन नंबर फोर अगर आप देखेंगे पार्ट बी, तो उसमें क्वेश्चन था सूचक प्रश्न। अब देखिएगा क्वेश्चन नंबर फाइव का जो पार्ट ए है वो सूचक प्रश्न किसे कहते हैं, उन्हें कौन पूछ सकता है, और उसने सिर्फ क्या लिखा था, सूचक प्रश्न पर टिप्पणी लिखनी थी, ठीक है। क्लियर है। तो आप दे सक, देख सकते हैं कि तीन क्वेश्चन यहाँ पर दिए गए थे और तीन क्वेश्चन में से कितने क्वेश्चन कंप्लीट हो गए, सबूत का भार भी हो गया, सूचक प्रश्न भी हो गया और पक्षद्रोही साक्षी वाला भी हमारा क्वेश्चन हो जाता है, ठीक है। इसके बाद बात कर लेते हैं हम सीपीसी की। तो सीपीसी में जो क्वेश्चन था क्वेश्चन नंबर टू, अस्थायी व्यादेश क्या है, कब और किन मामलों में अस्थायी व्यादेश प्रदान किया जा सकता है, क्वेश्चन नंबर टू का ए सीपीसी में। यहाँ पर देखेंगे आप अस्थायी निषेधाज्ञा दीवानी अदालत कब जारी कर सकता है, ये क्वेश्चन है, ठीक है। ये हमारा test पेपर वन ही चल रहा है अभी। इसके बाद में उसमें क्वेश्चन दिया गया था कि भाई वाद संस्थित करने का स्थान, तो यहाँ पर इलस्ट्रेशन के रूप में वाद संस्थित करने के स्थान से रिलेटेड हमने यहाँ पर एक समस्या दे दी थी। अगर आप समस्या भी पढ़ेंगे तो आप समस्या को पढ़ने के साथ साथ ही आपको सारे सेक्शन पढ़ने होते हैं, तो आपको अच्छे से वो कंप्लीट आपका उस टाइम पे पैटर्न हो गया होगा, ठीक है।
क्लियर हुआ? तो देखिए ये टेस्ट पेपर वन से हमारा जो पेपर है, जो law of Evidence और procedure का जो पेपर है, यहाँ से हमारा इतना पोर्शन सिर्फ हमारे टेस्ट वन से ही कंप्लीट हो गया। ठीक है, इसके बाद हम देखते हैं टेस्ट टू अपना। फिर भाई देखिए ये हमारा टेस्ट पेपर टू है, ठीक है, law of Evidence and procedure का तीन तीन टेस्ट प्रोवाइड किए गए थे। तो यहाँ पर देखिए क्वेश्चन है, उन प्रावधानों का उल्लेख कीजिए जिनसे वाद प्रस्तुत करने का स्थान निर्धारित होता है। तो यहाँ पर सेक्शन 15 से 20, सेक्शन 20 तक ये पूरा प्रोविज़न यहाँ पर कंप्लीट हो गया। और इसका मतलब क्या है, जो हमारा क्वेश्चन था, कौन सा क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर वन का जो बी था, ठीक है, कि दीवानी वाद से वाद दायर करने के स्थान से संबंधित विधि का विस्तार से वर्णन करना है, तो ये हमारा क्वेश्चन यहाँ पर ही कंप्लीट हो जाता है। ठीक है, इसके बाद में उसने पूछा था कि भाई डिक्री और ऑर्डर, आज्ञप्ति और आदेश में अंतर करना था। यहाँ पर देखिए ये जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर थ्री का बी, यहाँ पर आज्ञप्ति और ऑर्डर, ठीक है, इनमें अंतर ही पूछा हुआ था। ठीक है, क्लियर हो गया। इसके बाद में देख लेते हैं बाकी, उसने एविडेंस एक्ट के क्वेश्चन देखते हैं। एविडेंस एक्ट में उसने पक्षद्रोही वाला हो गया, सूचक प्रश्न हो गया, ये वाले क्वेश्चन हो गए। ठीक है, इसके बाद में उसने पूछा क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फाइव का ए कि प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष संदिग्धता क्या होती है। ठीक है, अब यहाँ पर क्वेश्चन नंबर फाइव का अगर आप बी देखें तो दस्तावेजों की संदिग्धता से आप क्या समझते हैं, प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष संदिग्धता को, को समझाइए। ठीक है, क्वेश्चन कंप्लीट, वो क्वेश्चन पूरा कवर हो गया यहाँ पर। ठीक है, पक्षद्रोही साक्षी हटे, दोबारा से अगेन आ गया यहाँ पर। इसके बाद में अगर हमारा आए क्वेश्चन कौन सा वाला कि आर्बिट्रेशन वाला क्वेश्चन, तो यहाँ पर पूछा हुआ था कि माध्यस्थ में कार्रवाई और मध्यस्थ क्या होते हैं, लेकिन उसने क्या पूछ लिया, माध्यस्थ में करार पूछ लिया। ठीक है, फिर इसके बाद में यहाँ अंतिम पंचाट और माध्यस्थ पंचाट कराया था। उसने क्या पूछा था कि माध्यस्थ पंचाट को अपास्त कैसे कर सकते हैं। क्लियर है। अब ये है हमारा लास्ट जो हमारा टेस्ट पेपर थ्री था, law of Evidence and procedure का। यहाँ से भी देख लेते हैं कि क्या कोई क्वेश्चन हमारा कवर हो पाया क्या, है ना। तो अब की बार देखिए उसने रेस जुडिकाटा वाला टाइप का कोई भी क्वेश्चन पूछा नहीं था। ठीक है, इसके बाद में क्वेश्चन देख लेते हैं हम एविडेंस। I think evidence का जो पेपर था वो ऑलमोस्ट कवर ही हो गया था। इसमें एक क्वेश्चन उसमें था भी मृत्युकालीन कथन का। ठीक है, तो ये हमारा टेस्ट पेपर थ्री वाला जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सिक्स की मृत्युकालीन कथन से आप क्या समझते हैं, मृत्युकालीन घोषणा के आवश्यक तत्वों की विवेचना कीजिए, इसका साक्ष्य का मूल्य क्या होता है। ठीक है, तो यहाँ पर कौन सा क्वेश्चन था भाई, क्वेश्चन नंबर कौन सा था, क्वेश्चन नंबर था ये हमारा क्वेश्चन नंबर फोर का ए। ठीक है, अगर आप देखें तो एविडेंस एक्ट के तो ऑलमोस्ट सारे ही क्वेश्चन ऐसे हैं जो कि कवर हो गए हैं हमारे। ठीक है, इसके बाद में सीआरपीसी, देखिए विदेशी पंचाट, उसने पूछ लिया कि विदेशी पंचाट क्या होता है, है ना। तो यहाँ पर मैंने आप लोगों को विदेशी पंचाट का भी क्वेश्चन दिया था, ठीक है। इसके साथ में दो क्वेश्चन इंक्लूड किए गए थे, न्यूयॉर्क अभिसमय और जेनेवा अभिसमय, ये विदेशी पंचाट हैं, ठीक है। लेकिन उसने डायरेक्ट क्या पूछ लिया था कि भाई विदेशी पंचाट क्या होता है, इसके ऊपर टिप्पणी लिखनी है, ठीक है। मात्र उसने ये वाला क्वेश्चन पूछा, ठीक है। इसके बाद उसने क्या पूछा था कि संज्ञेय और असंज्ञेय अपराध पूछ लिए, सीआरपीसी में दोष मुक्ति और क्या पूछ लिया, दोष मुक्ति और दोष सिद्धि क्या होती है, और क्या पूछा था कि आरोप क्या होता है, ठीक है। इस टाइप का उसने बहुत इजी क्वेश्चन पूछा था, कोई हार्ड क्वेश्चन नहीं था, I think सभी लोग कर सकते थे, ठीक है। अगर आप एनालाइज करें कि अगर हम लोग देखें कि अगर एविडेंस और procedure का अगर हम पेपर देखें तो I think कि सिक्सटी से सेवेंटी परसेंट जो पेपर है वो हमारे तीन test पेपर में से कवर हो, हो रखा है, है ना। अभी अगर आप सत्तर परसेंट या साठ परसेंट अगर हमारे test पेपर से कर लेते हैं, और वो भी लॉ का पोर्शन जो कि इतना बड़ा है, law of evidence and procedure में चार सब्जेक्ट आते हैं, एविडेंस भी है, सीपीसी भी है, सीआरपीसी भी है और आर्बिट्रेशन भी है, ठीक है। अगर आपका साठ से सत्तर परसेंट test पेपर से कवर हो पा रहा है, बाकी आप खुद करेंगे, है ना, तो आप देख सकते हैं कि आप कितना अच्छा स्कोर लॉ में भी कर सकते हैं, ठीक है। तो भाई हमारा इसी तरीके से जैसे हमने ये, ये सब कराया था, सिविल जज जूनियर, जूनियर डिवीज़न के लिए test series स्टार्ट कराई थी, इसी तरीके से हमारा अभी APO का एग्ज़ाम होने वाला है चौबीस तारीख से, तो उसके लिए भी हमारी जो test series हैं वो स्टार्ट हो रखी हैं, ठीक है। अगर आप चाहें तो उन्हें ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। ये है हमारा test एट किसका, APO वाला, जो APO का एग्ज़ाम होने वाला है, बिहार APO का एग्ज़ाम होने वाला है, है ना। तो उसके लिए test एट है। आप थोड़ा देख सकते हैं कि हेतु तैयारी आचरण को दर्शित करने वाले तथ्यों की स्वतंत्रता को स्पष्ट करना है, रेस जस्टे का सिद्धांत क्या होता, होता है, उसे इंडियन Evidence act में कहाँ समाहित किया गया है, सूचक प्रश्न क्या होते हैं, विबंधन क्या होता है, है ना, मौखिक साक्ष्य का अपवर्जन कैसे होता है, फिर समस्या बेस्ड भी क्वेश्चन पूछ लेता है तो समस्या भी दी हुई है, ठीक है। इसके बाद में लोक दस्तावेज और प्राइवेट दस्तावेज क्या होते हैं, कौन साक्ष्य देने के लिए सक्षम होता है। तो अगर आप लोग ये test series अगर आप ज्वाइन करते हैं तो आपकी जो भी ऑलमोस्ट, ठीक है, देखिए हंड्रेड परसेंट की गारंटी तो अगर कोई पूरा कितना भी पढ़ के जाता है हंड्रेड परसेंट तो पेपर कोई भी अटैम्प्ट नहीं कर पाता है, है ना, उसमें भी थोड़ी बहुत कमी रह जाती है। लेकिन मेरा इतना मानना है कि अगर आप इस test series को ज्वाइन करते हैं तो आपको बहुत फ़ायदा होने वाला है, ठीक है। आपको बहुत सारी प्रैक्टिस हो जाने वाली है, अब आपको क्वेश्चन का आंसर कैसे लिखना है, किस तरीके से प्रिपेयर करना है, वो सारी जानकारी आपको मिल जाएगी, ठीक है। अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में डिटेल दी हुई है, आप ज्वाइन कर सकते हैं। Thank you so much.